हलो एवडिवन आज की इस नए वीडियो में हम अपने इस्टुडियो का एक छोटा सा क्लिप दिखाने वाला हूँ क्योंकि ओनलेंड क्लास के लिए एक बहतर इस्टुडियो सेटप कैसा होना चाहिए वो एक प्रोपर तरीका से त्यार होने वाला है फिलहाल अभी काम चलता है इसके बाद चलेगी वारिंग के काम उसके बाद दुरंत होगा आपका डिजिटल बोड का इंस्टॉलेशन ठीक तो आप सभी इस वीडियो को सुरु से लेकट अन तक देखेगा बहुत मचदार होने वाला है इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा क्योंकि हमारे इमेल पर एक मेसेज आया है कि बहुत दिन हो गए आपके चैनल पर वीडियो अप्लूट की हुए इसलिए आपकी मोनेटाइएसन को आप किलता है तो बहुत दूप की बात है दोस्तों इसलिए आप सभी दबा कर सेयर करें लाइक करें जरूर एक बार सपोट कर दीजिए इसके बाद जल्द ही मैं आपके साथ लोट रहा हूँ दमदार कलास को लेकर तो यह रही हमारी इध आपका यह दिवार में है तो यहां भी लगए टूट लाइट और यहां पर रहेगा आपका अधर बहुत सारा बूक बहुत परिलेगी पूर्ए- की-पूरी अभी यहां भी वारिंग होने वाली है, स्खेकी की नीचे-नीचे क्योंकि अभी भुल गये थे तो उसमें भी वा ठीक अब चलते हैं बाहर की योड तो बाहर ये है थोड़ा सा गुलकिनी थोड़ा सा और इधर जाएंगे तो आपको आपको आते हैं लेकर नीचे तो यह रही आपकी आफ्लेंग ग्लासेश यहां पर पढ़ाया गया है देख सकते हैं यही जो है अब लाइब क्लास मिलेंगे आपके यूटूब पर तो यहां रहा आपका पोची के अपूदर जहां सुदेकर वहां तक ड्याली स्टीट ठीक और इधर का रहा थोड़ा सा खेकी वला लूक ठीक तो इसलिए आप साथी जो है आप चलते हैं हम इसको बाहर से थोड़ा दिखाते है जाने कि बाहर से इसका नजारा कैसा है तो चल्ण बने रही है और देखी रही पूरी बाहर की लूक इसकी बाहर की फ्रंट साइज कर दो कर दो कि आप सभी ने देखे लिया बाहर का लुकिंग कैसा था ठेक तो इसलिए आप सभी हमारे वीडियो को दबा कर सेल किजिए लाइक कीजिए फड़ा फड़ा चैनल डी मोनिटाइज होने वादा है तो आप सभी भाईयों बहनों एमों चात्र चात्राओं से एमों बड़े भाईयों से रिक्वेस्ट है कि दबा का सेल किजिए बहुत दुख की बात है क्यूंकि आप जानते हैं एक चैनल को खार करने में बहुत ज़्यदा समय लगता है इसलिए आप लोग स्वरा हेल्फ कीज थीगा, thank you so much